Hello friends, welcome to Wit Above Par. और इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं TATA POWER के ऊपर। कुछ व्यूअर्स की रिक्वेस्ट थी कि मैं TATA POWER के ऊपर वीडियो बनाऊं, तो ये वीडियो मैं आपके सामने टेक्निकल एस्पेक्ट कुछ दिखाना चाह रहा हूं TATA POWER के अंदर। थोड़ा सा बात कर लेते हैं निफ्टी पर। निफ्टी पर आज भी फ्राइडे के दिन 16,200 प्लस के लेवल सस्टेनेबल बेसिस पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि थोड़ा बहुत डिप तो जरूर लिया है तकरीबन 50-60 पॉइंट्स का, बट उसके बाद में वापस से 16,200 के लेवल पर आकर स्टेबल हो गया है। अब हमारा व्यू निफ्टी को लेके क्या होना चाहिए? देखिए, 15,180 के आसपास से निफ्टी ने सपोर्ट लिया था, जो नए लो लेवल्स दिखाए थे इस लैग ऑफ डाउन ट्रेंड के अंदर। एंड यहां से अगर आप देखें 16,200 तक ऑलमोस्ट 1000 प्लस पॉइंट्स की रैली निफ्टी ने दिखा दी है। हालांकि निफ्टी में अभी कोई ज्यादा ऐसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन नहीं दिखाई दे रही कि निफ्टी यहां से सिंक हो सकता है, बट क्योंकि 1000 पॉइंट से ज्यादा की रैली हमें देखने को मिली है अभी रिसेंट के बॉटम से, तो थोड़ा सा स्केप्टिकल व्यू आपको रखना चाहिए, यानी कि उतना ज्यादा अभी एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि एकदम आज या कल के ट्रेडिंग सेशन में, आने वाले मंडे के ट्रेडिंग सेशन में निफ्टी 16,500 के लेवल को अचीव करता हुआ दिखाई दे, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो जाहिर सी बात है एक शार्प प्रॉफिट बुकिंग भी आपको देखने को मिल सकती है। तो now we are quite sceptical कि अब आगे का जो मूव है उसके अंदर थोड़ा सा या तो कंसोलिडेशन होना चाहिए या फिर प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए 15,850 तक के लेवल पर। और ये 15,850 तक के लेवल पर ही क्यों होनी चाहिए, यहां पर सपोर्ट क्यों मिलना चाहिए, ये हम निफ्टी की वीडियो में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल के लिए निफ्टी बहुत अच्छे मोमेंटम में है, बट कूल ऑफ लेना, सांस लेना, ब्रीदर लेना बहुत जरूरी है। इसलिए we are not expecting, we are not in a hurry कि 16,500 के लेवल्स इमीडिएटली आते हुए दिखाई दे। And because of this reason अब हमें वो स्टॉक्स पकड़ने हैं जहां पर मोमेंटम क्रिएट हो रहा है और जिन स्टॉक्स के आरएसआई अभी ओवरबॉट जोन पर नहीं पहुंचे, नहीं शॉर्ट अप हुए हैं। मैं TATA POWER की बात कर रहा हूं। देखिए इस स्टॉक ने पर्टिकुलर क्या सिचुएशंस दिखाई है। अभी हाल ही की बात करेंगे तो इस स्टॉक ने नए 52 वीक हाई लेवल्स लगाए थे, जस्ट 2 रुपए नीचे रह गया था ये 300 के लेवल से, 298 रुपीस के इसके हाई लेवल थे 7 अप्रैल को इस कैंडल पर। फाइन, 7 अप्रैल को इसने जो हाई लेवल्स लगाए थे वो थे 298 रुपीस के। वहां से इसके अंदर जो गिरावट हुई है, इस गिरावट ने इस स्टॉक को 190 रुपीस पर ला दिया था। तो एक अच्छी खासी गिरावट यहां पर आपको देखने को मिली थी। एंड प्रीवियस जो बेस लेवल थे 200 रुपए के, वो भी इसने ब्रेक कर दिए थे डिसाइसिवली अभी कुछ दिन पहले। लेकिन 190 रुपीस पर एक बेस बनाया और वहां से जो ये रिकवरी आई है, इस रिकवरी ने, इस पुल बैक ने एक्चुअली में इस स्टॉक के अंदर एक वी शेप रिकवरी वाला मोड ला दिया है।
अब ये वी शेप रिकवरी में अगर आप देखें तो सबसे पहला पॉजिटिव पॉइंट है कि इसने 200 डेमा को क्रॉस कर लिया, यानी कि 200 डेमा के ऊपर ये स्टॉक आके ट्रेड होने लगा है। तो बियरिश साइड से बुलिश साइड में ये स्टॉक ऑलरेडी एंटर कर चुका है। बट फर्दर कितना और पोटेंशियल है इस स्टॉक के अंदर अपराइज मूवमेंट दिखाने का, ये हमें सबसे पहले देखना है। तो आगे मैं इसको और कंक्लूड करूं, लेके चलूं, सबसे पहले तो मैं आपको आरएसआई के लेवल्स दिखा देता हूं। आरएसआई के लेवल्स फिलहाल के हिसाब से अगर आप देखें तो 50 के आसपास है, ठीक है ना, 50 के आसपास के लेवल्स हैं एंड डायरेक्शन के हिसाब से पॉजिटिव इस वक्त है, लेकिन यहां से अगर ऊपर आएगा तो breakout सिचुएशंस यहां पर देखने को मिलेंगी। अब आरएसआई इसका क्यों ऊपर की तरफ नहीं ज्यादा जा रहा है, उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इस स्टॉक में वॉल्यूम्स का सपोर्ट नहीं मिल रहा है। आप ये देखिए, भले ही यहां पर अगर हम लोग ये कह सकें कि सेलर्स एकदम गायब हो चुके हैं क्योंकि लगातार ग्रीन कैंडल की फॉर्मेशन है, बट एक breakout या फिर एक हाई मोमेंटम यहां पर इसलिए क्रिएटेड नहीं है क्योंकि वॉल्यूम्स के साथ में यहां पर बाइंग नहीं हो रही, वॉल्यूम्स काफी ज्यादा कम है। इनफैक्ट आज की कैंडल अगर आप देखें तो काफी एवरेज से भी नीचे की तरफ आती हुई दिखाई दे रही है। तो जब तक वॉल्यूम्स का साथ tata power को नहीं मिलेगा तब तक हम लोग वो सिचुएशंस नहीं देख सकते कि इसके अंदर इन लेवल से 220 प्लस के लेवल से कोई फर्दर अपमूव आ सकता है। 220 रुपए के बाद ही इसमें कोई बड़ा breakout या बड़े लेवल्स अचीव होते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो यहां पर इसलिए थोड़ा सा अभी आपको वेट एंड वॉच करना है कि यहां पर वॉल्यूम्स बेहद कम है, बहुत कम वॉल्यूम्स है एंड विदाउट वॉल्यूम्स ये सस्टेनेबल हो पाएगा या नहीं, इसके ऊपर भी एक डाउट बनता हुआ नजर आता है। हालांकि डाउनसाइड बहुत कम है, रिस्क बहुत ज्यादा कम है। यहां से कोई पोजीशन बनाना चाहे और बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक अगर हो तो मैं आपको लेवल्स दिखाऊंगा, काफी अच्छे लेवल्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, बट आपको स्टॉप लॉस इंटैक्ट रखना है 201 रुपीस का, जो यहां पर इस स्विंग लो के ऊपर आता हुआ दिखाई दे रहा है। इससे पहले का स्टॉप लॉस अगर आप कोई लगाना चाहें तो 200 डेमा का भी लगा सकते हैं जो 211 रुपए के आसपास है। लेकिन मैं समझता हूं थोड़ा सा अगर कंजर्वेटिव सोच लेके चलेंगे tata power के अंदर तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसके अंदर डिप फिलहाल एक आ सकता है एंड then फिर उसके बाद में 200 डेमा को रिटेस्ट करके ये ऊपर की तरफ निकल सकता है। तो माइट भी थोड़ा बहुत और नीचे की तरफ 200 रुपए की तरफ ये आता हुआ दिखाई दे सकता है। Now the condition is that कि अगर मुझे यहां से टारगेट आइडेंटिफाई करने हो तो मैं कैसे कर पाऊंगा। आप देखिए 15 मिनट के कैंडलस्टिक चार्ट पर मैंने सिचुएशंस लगाई हैं एंड ये जो ट्रायंगल पैटर्न की फॉर्मेशन है इसको हम लोग कहते हैं असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्मेशन। इस असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्मेशन के अंदर अगर आप देखें मेरे पास में जो रेजिस्टेंस लेवल आ रहे हैं ये कौन से लेवल्स हैं, ये मेरे पास लेवल्स आ रहे हैं 217 रुपीस के, यानी कि आज के डे हाई लेवल ही इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं, इसको ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है ऊपर की तरफ। और नीचे अगर इसी के नीचे मैं देखूं इस असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का जो ये बेस मेरे पास है, ट्रायंगल का जो ये लोअर लेवल है कहां पर है, 205 रुपए के आसपास। फाइन, इस लेवल पर मैं मार्क कर देता हूं 205 रुपए। तो ऑलमोस्ट अगर मैं यहां से टारगेट लेने की कोशिश करूं शॉर्ट टर्म के अंदर, अगर वॉल्यूम मिल जाते हैं इस स्टॉक को तो ये कहां तक जा सकता है, इस 212 इस 217 रुपए के ऊपर 12 रुपीज में और ऐड कर लेता हूं क्योंकि 12 रुपए का स्विंग मुझे देखने को मिल सकता है। तो ऑलमोस्ट मैं ये कह सकता हूं कि मेरे पास 229 रुपीज के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। इन लेवल्स के आसपास ये कहीं आता हुआ दिखाई दे सकता है। ये जो डॉटेड लाइन आप ऊपर देख रहे हैं ये टारगेट इसका हो सकता है आने वाले टाइम में। उस कंडीशन के लिए अगर मुझे यहां पर प्ले करना हो तो डेफिनेटली मैं प्ले कर सकता हूं। टारगेट्स के हिसाब से मैंने ये 229 रुपीस के लेवल आपको बता दिए, स्टॉप लॉस आपको बता दिए। अगर आप बहुत शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं तो 211 से 212 रुपए पर स्टॉप लॉस लगाएंगे, और अगर आप एक थोड़े से कंजर्वेटिव ट्रेडर हैं तो फिर आपके लिए जो देखिए यहां पर स्टॉप लॉस आ रहा है वो 201 रुपए का आ रहा है। ऑल ओवर tata power के अंदर जो डाउन साइड है वो काफी ज्यादा लिमिटेड है, लेकिन breakout आने के लिए वॉल्यूम्स चाहिए, जो वॉल्यूम्स अभी यहां से बिल्कुल गायब दिखाई दे रहे हैं, इसलिए मुझे नहीं लगता कि आज या फिर आने वाले एक दो ट्रेडिंग सेशंस में इसके अंदर कोई बड़ा breakout देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल इमीडिएटली थोड़ा सा वेट एंड वॉच मुझे लगता है रखना चाहिए। 220 प्लस के लेवल इसके अंदर आए तब मैं डेफिनेटली यहां पर कंफर्टेबली पोजीशंस बना सकता हूं एंड उस कंडीशन में मुझे एक अच्छे टारगेट ऊपर की तरफ देखने को मिल सकते हैं। I hope आपको पॉइंट समझ में आए होंगे क्या सिचुएशन दिखाई दे रही है। और इसके अगर हम लोग स्टैट्स अभी देखें तो क्या चल रहे हैं कि आज तकरीबन आधे परसेंट की तेजी दिखाई दे रही है। फिलहाल डेटा देखें तो 39% के आसपास की डिलीवरी पोजीशंस आपको आती हुई दिखाई दे रही है यहाँ पर। तो डिलीवरी परसेंटेज तो बहुत अच्छी है, क्वाइट डिसेंट है। Let's see कि आने वाले टाइम में वॉल्यूम्स गेन हो पाते हैं यहाँ पर या नहीं। इस टाइप से पोजीशंस आप बना सकते हैं tata power के अंदर। I hope आपको पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे। हर जगह tata power का जिक्र हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि tata power के अंदर आप पोजीशंस लेके बैठ जाएं और शॉर्ट टर्म में आप सोचें कि एकदम से ऊपर की तरफ जाएगा। तो आपको समझना चाहिए कि अगर इसको मोमेंटम गेन करना है तो किन टेक्निकल इंडिकेटर्स की रिक्वायरमेंट है और कहां तक के लेवल्स इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे ही और स्टॉक स्पेसिफिक वीडियोस को देखने के लिए WIT ABOVE PAR को अभी सब्सक्राइब करें अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और साथ ही में बेल आइकन भी जरूर दबा दें जिससे आप मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर पाए। मिलता हूं बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में। Till then thank you, bye bye.